कक्षा 8 हिंदी का paper class 8 Hindi question paper. पहला क्वेश्चन है, खाली जगहों को भरिए। तो सुमति न पाहवी करे कुमति के धन, यानी संग, संगति जो है, सुमति न पाहवी करे कुमति के धन, तो संगति भराएगा। मेरे अल्लाह बुराई या अच्छाई, तो यहाँ पर मेरे अल्लाह बुराई से बचाना मुझको, ठीक है, बुराई हो जाएगा। दूर दुनिया का मेरे दम से अंधेरा या उजाला जाए, अंधेरा या उजाला जाए तो अंधेरा जाए, अंधेरा हो जाएगा। मैं कहता व्यामोही या निर्मोही रही हो, तू जाता है मोही रे, तो यहाँ पे हो जाएगा निर्मोही, निर्मोही भराएगा। काम को, काम को आरंभ करके यो नहीं जो छोड़ते, तो आरंभ हो जाएगा यहाँ पर। दूसरा क्वेश्चन देखिए, दूसरा क्वेश्चन है सही विकल्प चुनकर आपको सही का निशान लगाना है। अभी उम्र कुल 23 की थी, मनुज नहीं अवतारी थी, यह पंक्ति किस पाठ से संबंधित है? तो झांसी की रानी, आंसर हो जाएगा ग नंबर। ईर्ष्या की बड़ी बेटी का नाम क्या है? ईर्ष्या की बड़ी बेटी का नाम जो है निंदा है, आंसर हो जाएगा आपका ग नंबर। दीन बंधु किस कवि को कहा गया है? दीन बंधु किस कवि को कहा गया है? तो सूर्यकांत त्रिपाठी निराला, आंसर हो जाएगा आपका घ नंबर। अगला क्वेश्चन है, बाल गोविंद, बाल गोविंद भगत क्या थे? बाल गोविंद भगत जो है आपका गृहस्थ थे, आंसर हो जाएगा ख नंबर। विक्रमशिला किस राज्य में अवस्थित है? तो विक्रमशिला जो है आपका बिहार में अवस्थित है, ख नंबर आंसर। तीसरा क्वेश्चन है आपको स्तंभ अ से स्तंभ ब में जो है मिलान करना है। चमन, चमन को मिला देंगे हम फुलवारी में यानी कि घ में, और हिमायत, हिमायत को हम मिला देंगे भलाई में, और करिश्मा, करिश्मा को मिला देंगे चमत्कार, और मुल्क, मुल्क को हम मिला देंगे देश में, और मनुज को मिला देंगे मनुष्य में। ये हो गया आपका मिलान करने वाला क्वेश्चन। 4 नंबर क्वेश्चन देखिए, चिकित्सा का चक्कर किसकी रचना है? देखिए सुदामा <clears throat> चिकित्सा का चिकित्सा चक्कर बेढब बनारसी द्वारा लिखी गई एक हास्य एवं व्यंग से परिपूर्ण रचना है। होम्योपैथी चिकित्सा से आप क्या समझते हैं? होम्योपैथी चिकित्सा से हम यह समझते हैं कि रोगी की लक्षण, रुचि और आदि के आधार पर दवा का चुनाव किया जाता है। पांचवा क्वेश्चन है, कहानी के किन किन प्रसंगों से ऐसा प्रतीत होता है कि श्रीचंद अपने काम को ज़्यादा तरजीह देता था, उल्लेख करें।
देखिए, चिकित्सा का चक्कर बढ़े बनारसी द्वारा लिखी गई एक रहस्य व्यंग से परिपूर्ण रचना है, इसमें से आप लिख सकते हैं। ठीक है, पांचवा नंबर क्वेश्चन जो है आपका देखिए क्या है, कहानी के अनेक प्रसंगों से प्रतीत होता है कि श्रीचंद अपने काम को ज़्यादा तरजीह देता था। वह अपने काम में दक्ष था तथा वह अपना काम पूरी तन्मयता से करता था, यानी ईमानदारी से करता था। कुर्सियों के रंगने तथा तु सुतली सुलझाने के क्रम में काम करते समय उसी के तन्मयता में जरा जरा भी मतलब बाधा पड़ी कि वह गेहूं सांप की तरह जो है फुफराता था। ठीक है, मतलब कि, कि फुफकार करके जो है उठता था तथा काम अधूरा छोड़कर चला जाता था। जैसे कि लेखक की माँ के घर शीतल पाठी एवं चिक बनाते समय किया था। चिक बनाते समय जब वह अपने काम में मग्न था तो जलपान में उसे चूड़ा और गुड़ दिया गया, जिसे देखने के बाद वह नाक भौं सिकोड़ने लगा, लेकिन उसने कोई प्रतिक्रिया व्यक्त नहीं की और काम में मग्न होकर चूड़ा खाने लगा। काम में मग्न रहने पर उसे खाने पीने की सुधि नहीं रहती थी। इससे स्पष्ट है कि श्रीचंद अपने काम को ज़्यादा तरजीह देता था, मतलब काम पर ज़्यादा जो है ध्यान देता था।